विन्मेठी चे सालका था और यौD सालका. दोनों बहुत अच्छे दोस्ते बिलकुल शौले के जय और वीरूज जैसे. दोनों हमेशा साथ साथ लहते, साथ साथ खेलते, साथ साथ खाते पीते, साथ साथ नाते दोते, नहीं, दोते नहीं, ये थोड़ा जादा हो गया तो एक दिन वो दोनों गाउं से थोड़ा दूर निकल गए और खेलते खेलते उन में से जो बड़ा बच्चा था दस साल वाला, वो एक मोई में गिर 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 और जोर जो उसे चीखने चिदाने लग जया, तोगी उसको तैरना नहीं आता, अब जो दूसरा बच्चा था, छोटा था, छे साल का, उसने अपने आसपास में देखा, और उसको कोई नजर नहीं आया, उसको कोई नहीं देखा, जिसको क्यों बुला सके हेल्प के लिए, और फिर उसकी नजर मुटएशे बच्चे ने, छे साल के, और तस साल के बच्चे ने, उस बालटी को पकड़ा हुआ था, खीष तरहा खीष तरहा और तब तक नहीं रुका, जबत्पक उसने अपने दोस्त को बचा तरहा है, जब तक वो भाद नहीं देखा, अब यहां तक तो ठीक था, यहां तो उनको डर भी लग रहा था डर था कि अब गाउं जाएंगे तो बहुत बिटाई होगी जब उनको बताएंगे कि ऐसे हम कुए में गिर गए और ये सब चीजे होई लेकिन मज़े की बात ऐसा कुछ भी नहीं हुआ जब गाउं गए और जा करके उन्होंने अपने घरवालों को बताया बाकी गाउं वालों को बताया तो किसी ने विश्वास नहीं किया पूरे गाउं वालोंने और वो अपनी जगे बिल्कुल ठीक थे क्योंकि उस बच्चे में इतनी ताकत भी नहीं थी कि वो एक बाल्टी पानी से भरी हुई वो उठा सके तो इतने बड़े बच्चे को इतनी उपर खीचना तो बहुत दूर की बात है लेकिन एक आदमी था उस गाओं में उसने विश्वास कर लिया उनको सब रहीम चाचा कहते थे उस गाओं के सबसे समझदार मुज़ूर्गों में से एक और सबको लगा कि यार ये कभी जूट नहीं बोलते हैं अगर ये कह रहे हैं तो जरूर कोई नो कोई बात होगी कोई नो कोई वज़े होगी जिस वज़े से ऐसा कह रहे हैं और फिस सारे गाओं वाले इखटे हो करके उनके पास में गए और जा करके बोले कि देखो जी हमें तो कुछ समझ आ नहीं रहा आप ही बता दो कि ऐसा कैसे हो सकता है तो उनको हसी आ गई वो बोले कि यार इसमें मैं क्या बता हूँ उसने कैसे किया बाल्टी को उठा गरके कुए में फैका उसके दोस्ने बाल्टी को पकड़ा उसने रसी को खीचा और अपने दोस्को बचा लिया तो आपको पता तो है उसने कैसे किया बच्चा बता तो रहा है इसमें मैं क्या बता हूँ तो सारे गाँवाले उनकी शकल देख रहे हैं फिर कुछ देर बाद वो बोले कि सवाल ये नहीं है कि वो छोटा सा बच्चा ये कैसे कर बाया सवाल ये है कि वो ये क्यों कर बाया कि उसके अंदर इतनी तागत कहां से आई और बोले इसका सिर्फ एक जवाब है सिर्फ एक कि जिस वक्त उस बच्चे ने ये किया उस ताइम पे उस जगे पर दूर दूर तक कोई नहीं था उस बच्चे को ये बताने वाला कि तू ये नहीं कर सकता कोई नहीं था कोई नहीं यहां तक कि वो खुद भी नहीं वो खुद भी नहीं